हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक रंग की बुनाई लेके आई हूँ। इसे बनाने के लिए हमने ये रैबिट एक्सेल का वूल लिया है और ये नाइन नंबर की निडल ली है। तो इस बुनाई को बनाने के लिए हमने ये चालीस फंदे डाल लिए हैं और चालीस फंदे डालने के बाद हमने दो सिलाई सीधा सीधा बुन लिया है। सीधी सिलाई में भी पूरी सीधी सीधी सिलाई बनाई है और उल्टी तरफ से भी पूरा सीधा बुन लिया है। दो तरफ से सीधा बुनने के बाद ये हमारा एक ये लाइन बन गया है। अब हम बुनाई की फर्स्ट रो बनाएंगे। अब हम बुनाई बनाना स्टार्ट करते हैं। तो बुनाई बनाने के लिए सबसे पहले हमने ये किनारे का फंदा सीधा उतार लिया है। इधर किनारे का भी फंदा सीधा उतारेंगे और इधर किनारे साइड का भी की सीधा उतारेंगे। देखिए, सबसे पहले हमने एक फंदा सीधा उतार लिया है। अब धागा आगे करेंगे, दो फंदा उल्टा बुनेंगे। ये एक फंदा उल्टा बुना और ये दो फंदा उल्टा बुना। अब धागा पीछे करेंगे। अब ये दो फंदा हम एक साथ सीधा बुनेंगे ऐसे। देखिए, ये दो फंदा हमने ये एक साथ सीधा बुन लिया और फिर हम दो फंदा एक साथ सीधा बुनेंगे। इस फंदे को ऐसे हम ऐसे कर लेते हैं और ये दो फंदे फिर हम एक साथ सीधा बुनेंगे। ये देखिए, ऐसे पीछे साइड से ये हमने बुन लिया। अब फिर धागा आगे करेंगे, फिर दो फंदा उल्टा बुनेंगे। एक फंदा उल्टा बुना और ये दो फंदा उल्टा बुना। फिर धागा पीछे करेंगे, फिर हम चार फंदे सीधे बुन लेंगे। एक, दो, तीन, चार। ये हमने चार फंदा सीधा बुन लिया। हमने यहाँ पे बारह फंदे बुन लिए हैं। अब इन्हीं बारह फंदे को पूरी सिलाई में बार बार रिपीट करेंगे। देखिए, हमने दो फंदा उल्टा बुना था, फिर दो फंदे एक साथ सीधा बुना, फिर दो फंदे एक साथ सीधा बुना, फिर दो फंदा उल्टा बुना, फिर चार फंदा सीधा बुना। अब इसी को पूरी सिलाई में फिर रिपीट करेंगे। तो देखिए, फिर धागा आगे करेंगे। अब हम फिर से बना रहे हैं, जैसे हमने यहाँ पे बनाया था उसी तरीके से फिर हम बना रहे हैं। सबसे पहले ये दो फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे कर लेंगे। फिर ये दो फंदे एक साथ सीधा बुन लेंगे। ये देखिए, ये हमने ये दो फंदे हमने ऐसे एक साथ सीधा बुन लिया। ये फंदा हम ऐसे कर लेंगे। फिर ये दो फंदे हम एक साथ सीधा बुन लेंगे ऐसे पीछे साइड से। ये देखिए, फिर धागा आगे करेंगे, दो फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, ये चार फंदे सीधे बुनेंगे। ये हमने दो bunai बनाया। फिर हम तीसरी bunai बनाएंगे। तो जैसे हमने पहले बनाया था फिर शुरू करते हैं। फिर धागा आगे करेंगे, दो फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे एक साथ सीधा बुनेंगे। इसको थोड़ा ढीला कर लेते हैं। ये दो फंदे हमने एक साथ सीधा बुन लिया। फिर हम इसको ऐसे सीधा करेंगे, फिर दो फंदे एक साथ सीधा बुनेंगे ऐसे पीछे साइड से। फिर धागा आगे करेंगे, फिर दो फंदा उल्टा बुनेंगे, एक फंदा उल्टा बुना, दो फंदा उल्टा बुना। फिर धागा पीछे करेंगे, फिर चार फंदे सीधे बुन लेंगे, एक, दो, तीन, चार। फिर धागा आगे करेंगे, दो फंदा उल्टा बुन लेंगे, एक फंदा उल्टा बुना, दो फंदा उल्टा बुना। फिर धागा पीछे करेंगे और ये किनारे का फंदा उतार लेंगे। तो इस तरीके से ये हमारी फर्स्ट रो हमारी कंप्लीट हो गई। देखिए, ऐसे दो फंदा उल्टा बुना, फिर दो फंदा एक साथ सीधा बुना, फिर दो फंदा एक साथ सीधा बुना, फिर दो फंदा उल्टा बुना, फिर चार फंदा सीधा बुना। इसी तरीके से पूरी सिलाई हमने बना के कंप्लीट कर लिया। अब उल्टी सिलाई, उल्टी सिलाई अब हम सेकेंड रो बनाएंगे। उल्टी सिलाई में जो फंदे हमें जैसे दिख रहे हैं उस तरीके से बुनना है। किनारे का फंदा हम उल्टा बुन लेंगे। सेकेंड रो सबसे पहला फंदा हम उल्टा बुनेंगे। अब धागा पीछे कर लेंगे। धागा हमने पीछे कर लिया। ये दो फंदे हमें सीधे दिख रहे हैं, इसको हमें सीधा बुन लेना है। एक फंदा सीधा बुना और ये दो फंदा सीधा बुना। फिर धागा आगे कर लेंगे। ये हमें चार फंदे उल्टे दिख रहे हैं, इसको हमें उल्टा बना लेना है। एक फंदा उल्टा बुना, दो फंदा उल्टा बुना, तीन फंदा उल्टा बुना, चार फंदा उल्टा बुना। फिर धागा पीछे करेंगे। ये दो फंदे हमें सीधे दिख रहे हैं, इसको हमें सीधा बुनना है। एक फंदा सीधा बुना, दो फंदा सीधा बुना।
फिर धागा आगे करेंगे। ये हमें दो फंदे उल्टे दिख रहे हैं, इन दोनों को हमें उल्टा बुन लेना है। एक फंदा उल्टा बुना और ये दूसरा फंदा उल्टा बुना। फिर धागा पीछे करेंगे। ये दो फंदे हमें सीधे दिख रहे हैं, इनको हमें सीधा बुनना है। एक फंदा सीधा बुना, दो फंदा सीधा बुना। फिर धागा आगे करेंगे। ये चार फंदे हमें उल्टे दिख रहे हैं, इन चारों को उल्टा बुन लेना है। एक फंदा उल्टा, दो फंदा, तीन फंदा और ये चार फंदा। फिर धागा पीछे करेंगे और ये दो फंदे हमें सीधे दिख रहे हैं, इन दोनों को सीधा बुन लेना है। एक फंदा सीधा बुना, दो फंदा सीधा बुना। फिर धागा आगे करेंगे। ये दो फंदे हमें उल्टे दिख रहे हैं, इनको हमें उल्टा बुनना है। इस तरीके से पूरी हम सेकेंड रो उल्टी सिलाई बना के कंप्लीट कर लेंगे। जो फंदे हमें जैसे दिख रहे हैं उसी तरीके से हमें बुन लेना है, सीधे फंदे पर सीधा और उल्टे फंदे पर उल्टा। इस तरीके से पूरी सिलाई बना के कंप्लीट कर लेते हैं। ये हमने सेकेंड रो उल्टी सिलाई बना के कंप्लीट कर लिया। अब थर्ड रो सीधी सिलाई, थर्ड रो सीधी सिलाई बनाते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम किनारे का फंदा सीधा उतार लेंगे। ये हमने सीधा फंदा उतार लिया, धागा आगे किया। ये दो फंदे हमें उल्टे दिख रहे हैं, इन दोनों को हमें उल्टा बुन लेना है। एक फंदा उल्टा बुना, ये दो फंदा उल्टा बुना। ये हमने इसको बना लिया। एक फंदा सीधा उतार लिया, दो फंदा उल्टा बुन लिया। अब धागा पीछे कर लेंगे। अब ये जो दो फंदे हमें सीधे दिख रहे हैं, इसके बीच में से हमें लूप निकालना है। तो इसके लिए देखिए, सबसे पहले ये जो फंदा दिख रहा है, ये ऊपर, ये यहाँ दिख रहा है और ये इधर दिख रहा है, इन दोनों के बीच में यहाँ पे एक लूप निकालना है। ये इधर और ये इधर, इसके बीच में यहाँ पे, यहाँ पे ऐसे सिलाई डालेंगे। ऐसे हमने धागा किया, ऐसे ऐसे धागा किया और ऐसे हमने एक लूप निकाल लिया। लूप निकालने के बाद इस फंदे को ऐसे लेकर के बुन लेंगे। ये हमने एक लूप निकाल लिया और ये फंदा सीधा बुन लिया। अब फिर हम ये फंदा जो सीधा दिख रहा है इसको हम सीधा बुन लेंगे। ऐसे हमने सीधा बुन लिया और वहीं से जहाँ से लूप निकाला वहीं पे फिर हम एक लूप निकालेंगे। ये देखिए, वहीं पे फिर सिलाई डालेंगे ऐसे अंदर, धागा ऐसे पीछे साइड से ले आएंगे और फिर एक लूप ऐसे निकाल लेंगे ऐसे। ये देखिए, एक लूप ये निकाला, फिर एक फंदा सीधा बुना, फिर एक फंदा सीधा बुना, फिर एक लूप निकाल लिया। इस तरीके से हमारे ये दो लूप निकल गए। अब फिर धागा आगे करेंगे।
ये दो फंदे हमें उल्टे दिख रहे हैं, इन दोनों को हमें उल्टा बुनना है। ये एक फंदा उल्टा बुना, ये दो फंदा उल्टा बुना। फिर धागा पीछे करेंगे। ये चार फंदे हमें सीधे दिख रहे हैं, इनको हमें सीधा ही बुनना है। एक फंदा सीधा बुना, दो फंदा सीधा बुना, तीन फंदा सीधा बुना और ये चार फंदा सीधा बुना। फिर धागा आगे करेंगे। अब ये देखिए दो फंदा जो हमें उल्टा दिख रहा है, इनको हमें उल्टा बना लेना है। अब हमारी यहाँ से यहाँ तक एक बुनाई बन गई है। अब इसी को पूरी सिलाई में फिर रिपीट करना है। फिर देखिए शुरुआत हमने कर लिया, दो फंदा हमने उल्टा यहाँ पे बनाया था तो दो फंदा हमने उल्टा यहाँ बना लिया। फिर धागा पीछे करेंगे। ये जो दो फंदे हमें दिख रहे हैं सीधे, इन्हीं के बीच में हमें लूप निकालना है। अब ये देखिए ये फंदा और ये फंदा के बीच में यहाँ दोनों के बीच में ऐसे सिलाई डालेंगे, धागा ऐसे लेंगे और ऐसे एक लूप बना लेंगे और ये फंदा हम सीधा बुन लेंगे। हमारा एक लूप निकल गया और ये फंदा सीधा बुन गया। फिर हम वहीं से एक लूप निकालेंगे। ओह सॉरी, पहले ये फंदा हम सीधा बुन लेंगे। ये जो सीधा फंदा दिख रहा है इसको हम सीधा बुन लेंगे। ये हमने सीधा बुन लिया। अब हम लूप निकालेंगे। अब फिर उसी के अंदर जहाँ हमने लूप निकाला था वहीं से फिर ऐसे सिलाई डालेंगे और ये धागा पीछे से ऐसे ऐसे निकाल लेंगे। अब देखिए हमारा एक लूप बन गया। एक लूप बनाया, एक फंदा सीधा बुना, फिर एक फंदा सीधा बुना, फिर एक लूप बनाया। तो इस तरीके से हमारे ये दो लूप बन गए। अब फिर धागा आगे किया। ये दो फंदे हमें उल्टे दिख रहे हैं, इन दोनों को हमें उल्टा बुन लेना है। एक फंदा उल्टा बुना और ये दो फंदा उल्टा बुना। फिर धागा पीछे करेंगे। ये चार फंदे सीधे दिख रहे हैं, इनको हमें सीधा बुन लेना है। एक, दो, तीन, चार। चार फंदा हमने सीधा बुन लिया। फिर धागा आगे किया। ये दो फंदे उल्टे दिख रहे हैं, इनको हमें उल्टा बुनना है। एक फंदा उल्टा बुना, दो फंदा उल्टा बुना। फिर धागा पीछे करेंगे। अब फिर देखिए ये दो फंदे जो सीधे दिख रहे हैं, इन दोनों फंदों के बीच में फिर हमें लूप निकालना है। तो ये सीधा फंदा, ये सीधा फंदा, दोनों के बीच में ऐसे सिलाई ऐसे अंदर डालेंगे, ऐसे पीछे से धागा लाएंगे और ये ऐसे लूप बना लेंगे। अब ये फंदा सीधा बुन लेंगे।
देखिए ये हमने लूप बना लिया और ये फंदा सीधा बुन लिया। फिर एक फंदा सीधा और बुन लेंगे और फिर उसी के अंदर से एक लूप निकालेंगे। ये देखिए सिलाई डाला, धागा पीछे से ले आके और ये ये हमने लूप बना लिया। फिर हमारा ये दूसरा लूप बन गया। एक लूप बनाया, दो फंदा सीधा बुना, फिर एक लूप बना लिया। फिर धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे दिख रहे हैं, इनको हमें उल्टा बना लेना है। एक फंदा उल्टा, दो फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे किया। फिर ये चार फंदे हमें सीधे दिख रहे हैं, इनको सीधा बुन लेना है। एक फंदा सीधा, दो फंदा सीधा, तीन फंदा सीधा और चार फंदा सीधा। फिर धागा आगे किए, ये दो फंदे हमें उल्टे दिख रहे हैं, दोनों को उल्टा बुन लेना है। एक फंदा उल्टा बुना और ये दो फंदा उल्टा बुना। फिर धागा पीछे किया, ये किनारे का फंदा सीधा उतार लिया। तो इस तरीके से ये हमारी थर्ड रो बन के कंप्लीट हो गई। ये देखिए ये हमारे बीच बीच में ये लूप बने हुए हैं। तो फोर्थ रो, थर्ड रो बना के हमने कंप्लीट कर लिया। अब फोर्थ रो उल्टी सिलाई, अब फोर्थ रो उल्टी सिलाई हम बनाएंगे। तो देखिए सबसे पहला फंदा किनारे का फंदा हम उल्टा बुन लेंगे। सबसे पहला फंदा हमने उल्टा बुन लिया, धागा पीछे किया। अब ये दो फंदे जो सीधे हमें दिख रहे हैं इनको हमें सीधा बुन लेना है। एक फंदा सीधा बुना और ये दो फंदा सीधा बुना, फिर धागा आगे कर लेंगे। अब ये चार फंदे जो हमें उल्टे दिख रहे हैं इन चारों को हमें उल्टा बुन लेना है। एक फंदा उल्टा बुना, दो फंदा उल्टा बुना, तीन फंदा उल्टा बुना और ये चार फंदा उल्टा बुना। ये चार फंदा हमने उल्टा बुन लिया। फिर धागा पीछे किया, ये दो फंदे जो हमें सीधे दिख रहे हैं इन दोनों को सीधा बुन लेना। एक फंदा सीधा बुना, दो फंदा सीधा बुना, फिर धागा आगे कर लेंगे। अब ये जो हमें चार फंदे दिख रहे हैं, एक ये लूप है, ये ये लूप है और ये दो फंदे बीच में उल्टे हैं, फिर ये किनारे का लूप है। तो ये जो चार फंदे हमें दिख रहे हैं इनको सबको हमें उल्टा बुन बुन लेना है। ये देखिए लूप वाला फंदा ये हमने उल्टा बुन लिया, ये दूसरा फंदा उल्टा बुन लिया, ये तीसरा फंदा उल्टा बुन लिया और फिर ये लूप वाला फंदा बुन लिया। तो इस तरीके से हमारे ये चार फंदे उल्टे बन गए। फिर धागा पीछे करेंगे, फिर ये दो फंदा सीधा है इसको सीधा बुनेंगे, फिर धागा आगे करेंगे। ये चार फंदे उल्टे दिख रहे हैं इनको हमें उल्टा बुन लेना है। एक, दो, तीन, और ये चार। फिर धागा पीछे करेंगे। ये दो फंदे हमें सीधे दिख रहे हैं, इनको हमें सीधा बुन लेना है। एक फंदा सीधा बुना, दो फंदा सीधा बुना। फिर धागा आगे करेंगे। अब फिर ये देखिए लूप वाला फंदा, ये दो बीच में उल्टे, फिर ये लूप वाला फंदा, इन चारों को हमें उल्टा बुन लेना है। ये लूप वाला फंदा उल्टा बुना, दूसरा फंदा उल्टा बुना, तीसरा फंदा उल्टा बुना और ये लूप वाला फंदा उल्टा बुना। तो इस तरीके से हमारे चार फंदे उल्टे बुन गए। फिर धागा पीछे करेंगे। ये दो फंदे सीधे दिख रहे हैं, इनको सीधा बुन लेना है। एक फंदा सीधा, दो फंदा सीधा। फिर धागा आगे करेंगे। ये चार फंदे उल्टे दिख रहे हैं, इनको हमें उल्टा बुन लेना है। एक फंदा उल्टा बुना, दो फंदा उल्टा बुना, तीन फंदा उल्टा बुना और ये चार फंदा उल्टा बुना। फिर धागा पीछे किया। ये दो फंदे सीधे दिख रहे हैं, इनको हमें सीधा बुनना है। एक फंदा सीधा और ये दो फंदा सीधा। फिर धागा आगे करेंगे। फिर ये देखिए ये लूप वाला फंदा, दो बीच में फंदे उल्टे और ये लूप वाला फंदा, इन चारों को हमें उल्टा बुन लेना है। तो ये लूप वाला फंदा बुन लिया, उल्टा बुन लिया, दूसरा फंदा उल्टा बुन लिया, तीसरा फंदा उल्टा बुन लिया, फिर ये लूप वाला फंदा बुन, बुन लिया। तो इस तरीके से ये हमारे चार फंदे उल्टे बुन गए। फिर धागा पीछे करेंगे। ये दो फंदे सीधे दिख रहे हैं, इनको सीधा बुन लेना है। फिर धागा आगे करेंगे, ये एक फंदा किनारे का उल्टा बुन लेंगे। तो इस तरीके से ये हमारी उल्टी सिलाई फोर्थ रो बन के कंप्लीट हो गई। फोर्थ रो हमने बना लिया। अब फिफ्थ रो, फिफ्थ रो हम बनाएंगे। तो फिफ्थ रो बनाने के लिए ये देखिए, फिफ्थ रो बनाने के लिए सबसे पहले हम ये पहला फंदा सीधा उतार लेंगे, धागा आगे करेंगे। ये दो फंदे हमें उल्टे दिख रहे हैं, इनको हमें उल्टा बना लेना है। एक फंदा उल्टा बनाया और ये दो फंदा उल्टा बनाया। फिर धागा पीछे करेंगे। ये जो चार फंदे हमें सीधे दिख रहे हैं, इनको हमें सीधा बुन लेना है। एक, दो, तीन, चार, ये चार फंदे हमने सीधा बुन लिया। फिर धागा आगे करेंगे। ये दो फंदे उल्टे दिख रहे हैं, इनको हमें उल्टा बुन लेना है। एक फंदा उल्टा बुना, दो फंदा उल्टा बुना। अब फिर धागा पीछे कर लेंगे। अब ये देखिए चार फंदे यहाँ जो दिख रहे हैं सीधे हमारे जो दिख रहे हैं, अब इन्हीं को हम घटाएंगे। दो फंदे एक साथ घटाएंगे और दो फंदे एक साथ घटाएंगे। यानी अब जैसे हमने यहाँ पे शुरुआत किया था, ये बुनाई यहाँ शुरुआत किया था, वो अब हम यहाँ पे शुरुआत करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले ये दो फंदे हम एक साथ सीधा बुन लेंगे। ये हमने दो फंदे एक साथ सीधा बुन लिया। अब फिर तीसरे फंदे को ऐसे सीधा कर लेंगे। अब फिर ये दोनों फंदे एक साथ सीधा बुन लेंगे ऐसे।
फिर धागा आगे कर लेंगे। ये दो फंदे एक साथ सीधा बुना, दो फंदे एक साथ सीधा बुना, फिर धागा आगे कर लेंगे। ये दो फंदे उल्टे दिख रहे हैं, इनको हमें उल्टा बुन लेना है। एक फंदा उल्टा बुना और ये दो फंदा उल्टा बुना, फिर धागा पीछे कर लेंगे। अब इन्हीं को हमें बार बार रिपीट करना है। अब ये देखिए फिर हमारे चार फंदे जो सीधे दिख रहे थे, यहाँ पे जो हमने सीधा बनाया था वही ये चार फंदे फिर सीधे बनाएंगे। तो ये चार फंदे सीधे दिख रहे हैं, इन चारों को हमें सीधा बुन लेना है। एक, दो, तीन और ये चार। ये हमने चार फंदे सीधे बुन लिए। फिर धागा आगे करेंगे। ये दो फंदे हमें उल्टे दिख रहे हैं, इन दोनों को उल्टा बुन लेना है। एक, दो, ये दो फंदे हमने उल्टे बना लिए। अब धागा पीछे करेंगे। ये चार फंदे जो सीधे दिख रहे हैं, फिर ये दो फंदे एक साथ सीधा घटाएंगे, फिर ये दो फंदे एक साथ सीधा बुनेंगे। तो अब देखिए चार फंदे जो सीधे दिख रहे हैं, ये दो फंदों को एक साथ सीधा बुन लेंगे। ऐसे दो फंदे एक साथ सीधा बुन लिया। अब ये तीसरा फंदा ऐसे हम सीधा कर लेंगे, फिर ये दो फंदे एक साथ सीधा बुन लेंगे ऐसे। फिर धागा आगे करेंगे। ये दो फंदे उल्टे दिख रहे हैं, इन दोनों को हमें उल्टा बुन लेना है। एक फंदा उल्टा बुना, दो फंदा उल्टा बुना, फिर धागा पीछे करेंगे। ये चार फंदे जो सीधे दिख रहे हैं, इनको हमें सीधा बुन लेना है। एक फंदा सीधा बुना, दो फंदा सीधा बुना, तीन फंदा सीधा बुना और ये चार फंदा सीधा बुना। फिर धागा आगे करेंगे। ये दो फंदे जो उल्टे दिख रहे हैं, इनको हमें उल्टा बुन लेना है। एक फंदा उल्टा बुना और ये दो फंदा उल्टा बुना, फिर धागा पीछे करेंगे। ये चार फंदे जो सीधे दिख रहे हैं, इनको फिर हम घटाएंगे। तो पहले दो फंदे एक साथ सीधा बुन लेते हैं और फिर ये तीसरा फंदा ऐसे सीधा कर लेंगे, फिर ये दोनों फंदे एक साथ सीधा बुनेंगे। फिर धागा आगे करेंगे। ये दो फंदे किनारे हमें उल्टे दिख रहे हैं, इन दोनों को उल्टा बुन लेंगे। एक फंदा उल्टा बुना और ये दो फंदा उल्टा बुना, फिर धागा पीछे करेंगे और ये किनारे का फंदा उतार लेंगे। सीधा हमने उतार लिया। तो इस तरीके से ये देखिए हमारी फिफ्थ रो बन के कंप्लीट हो गई। फिफ्थ रो सीधी सिलाई हमने बना लिया। अब सिक्स रो उल्टी सिलाई। उल्टी सिलाई में हमें जो फंदे जैसे दिख रहे हैं उनको उसी तरह से बुनना है। सीधे फंदे पर सीधा और उल्टे फंदे पर उल्टा। तो पहला फंदा हम किनारे का उल्टा बना लेंगे। ये हमने पहला फंदा उल्टा बुन लिया, धागा पीछे किया। ये दो फंदे हमें सीधे दिख रहे हैं, इनको हमें सीधा बुन लेना है।
फिर धागा आगे करेंगे। ये दो फंदे हमें उल्टे दिख रहे हैं, इसको हमें उल्टा बना लेना है। एक फंदा उल्टा बुना और ये दो फंदा उल्टा बुना। फिर धागा पीछे करेंगे। ये दो फंदे सीधे दिख रहे हैं, इनको सीधा बुनना है। एक फंदा सीधा, दो फंदा सीधा बुना। फिर धागा आगे करेंगे। ये चार फंदे हमें उल्टे दिख रहे हैं, इनको हमें उल्टा बुन लेना है। एक फंदा उल्टा बनाया, दो फंदा उल्टा बनाया, तीन फंदा उल्टा बनाया और ये चार फंदा उल्टा बनाया। फिर धागा पीछे कर लेंगे। ये दो फंदे जो सीधे दिख रहे हैं इनको हमें सीधा बुन लेना है। एक फंदा सीधा बुना, दो फंदा सीधा बुना। फिर धागा आगे करेंगे। ये दो फंदे जो उल्टे दिख रहे हैं इनको हमें उल्टा बुनना है। एक फंदा उल्टा बुना, दो फंदा उल्टा बुना। फिर धागा पीछे कर लेंगे। ये दो फंदे जो सीधे दिख रहे हैं इसको हमें सीधा बुनना है। एक फंदा, दो फंदा। इस तरीके से सीधे पर सीधा, उल्टे पर उल्टा फंदा बनते हुए ये सिलाई कंप्लीट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए उल्टी सिलाई सिक्स रो बना के हमने कंप्लीट कर लिया। अब सीधी सिलाई सेवेंथ रो। अब सीधी सिलाई में हम फिर बनाएंगे सेवेंथ रो। सबसे पहला फंदा सीधा उतार लेंगे, धागा आगे करेंगे। अब ये दो फंदे जो उल्टे दिख रहे हैं इनको हमें उल्टा बुन लेना है। एक फंदा उल्टा बुना और ये दो फंदा उल्टा बुना। फिर धागा पीछे करेंगे। अब ये चार फंदे जो हमारे सीधे दिख रहे हैं इनको हमें सीधा बुन लेना है। एक फंदा सीधा बुना, दो फंदा सीधा बुना, तीन फंदा सीधा बुना और ये चार फंदा सीधा बुना। फिर धागा आगे करेंगे। ये दो फंदे जो हमें उल्टे दिख रहे हैं इसको हमें उल्टा बुन लेना है। एक फंदा उल्टा बुना और ये दो फंदा उल्टा बुना। फिर धागा पीछे कर लेंगे। अब ये जो है हमें दो फंदे जो दिख रहे हैं सीधे, एक फंदा सीधा ये, एक फंदा सीधा ये, अब इन दोनों के बीच में यहाँ पे फिर हमें लूप निकालना है। तो सबसे पहले ये फंदा सीधा और ये फंदा सीधा, दोनों के बीच में ऐसे सिलाई डालेंगे। यहाँ पर ऐसे लूप लिया, धागा लिया और ऐसे करके लूप निकाल लिया। फिर ये जो फंदा है इसको सीधा बुन लेंगे। तो हमारा एक लूप निकल गया और ये फंदा सीधा बुन गया। फिर एक जो ये फंदा सीधा दिख रहा है इसको सीधा बुन लेंगे और फिर जहाँ से लूप निकाला था यहाँ से वहीं से फिर एक लूप निकाल लेंगे। ऐसे धागा किया, ऐसे सिलाई ऐसे अंदर से इसको ऐसे निकाल लेंगे। तो देखिए ये हमारा दूसरा लूप बन गया। एक लूप बनाया, दो फंदा सीधा बनाया, फिर एक लूप बनाया।
तो इसी तरीके से पूरी सिलाई बना के हम फिर कंप्लीट करेंगे। तो देखिए फिर धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे दिख रहे हैं, इन दोनों को उल्टा बुन लेना है। एक फंदा उल्टा बुना, दूसरा फंदा उल्टा बुना, फिर धागा पीछे किया। अब ये चार फंदे सीधे दिख रहे हैं, इन चारों को सीधा बुन लेना है। ये चार फंदा हमने सीधा बुन लिया। फिर धागा आगे करेंगे, ये दो फंदे उल्टे दिख रहे हैं, इनको हमें उल्टा बुनना है। इस तरीके से हम पूरी सिलाई बना के कंप्लीट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ये सिलाई सीधी सिलाई बना के हमने कंप्लीट कर लिया। अब उल्टी सिलाई, उल्टी सिलाई में फिर हम बनाएंगे। देखिए पहला फंदा हम उल्टा बुन लेंगे, पहला फंदा हमने उल्टा बुन लिया, धागा पीछे करेंगे, उल्टी सिलाई आठवीं सिलाई। ये पहला फंदा हमने उल्टा बुन लिया। अब दो फंदे हमें सीधे दिख रहे हैं, इनको हमें सीधा बुन लेना है। एक फंदा सीधा बुना, ये दो फंदा सीधा बुना, फिर धागा आगे करेंगे। अब ये लूप वाला फंदा और ये बीच में दो फंदे उल्टे दिख रहे हैं और ये लूप वाला फंदा, ये चार फंदे हमें उल्टे बुन लेने हैं। ये देखिए ये लूप वाला फंदा लिया, एक फंदा उल्टा बना लिया, ये दो फंदा, ये तीन फंदा और फिर ये लूप वाला फंदा। तो ये चार फंदे हमने उल्टे बुन लिए। फिर धागा पीछे करेंगे, ये दो फंदे सीधे दिख रहे हैं, इनको हमें सीधा बुन लेना है। एक फंदा सीधा बुना, दो फंदा सीधा बुना, फिर धागा आगे करेंगे। ये चार फंदे उल्टे दिख रहे हैं, इनको हमें उल्टा बुन लेना है। एक, दो, तीन, चार। फिर धागा पीछे करेंगे, ये दो फंदे सीधे दिख रहे हैं, इनको हमें सीधा बुनना है। एक फंदा सीधा और दो फंदा सीधा, फिर धागा आगे करेंगे। अब ये लूप वाला फंदा, दो फंदा बीच का उल्टा और एक लूप वाला फंदा, ये चार फंदे हम उल्टे बुन लेंगे। देखिए ये लूप वाला फंदा, ये दूसरा फंदा उल्टा, ये तीसरा फंदा उल्टा, फिर ये लूप वाला फंदा। तो चार फंदे हम उल्टे बुन लेंगे। फिर धागा पीछे करेंगे, ये दो फंदा सीधा दिख रहा है, इनको हमें सीधा बुन लेना। एक फंदा सीधा बुना और ये दो फंदा सीधा बुना, फिर धागा आगे करेंगे। ये चार फंदे उल्टे दिख रहे हैं, इनको हमें उल्टा बुन लेना है। एक फंदा उल्टा बुना, दो फंदा उल्टा बुना, ये तीन फंदा उल्टा बुना और ये चार फंदा उल्टा बुना। फिर धागा पीछे करेंगे। ये दो फंदे सीधे दिख रहे हैं, इसको हमें सीधा बुन लेना है। एक फंदा सीधा बुना और ये दो फंदा सीधा बुना। फिर धागा आगे करेंगे। ये लूप वाला फंदा, दो फंदे उल्टे, फिर ये लूप वाला फंदा, ये चार फंदे उल्टे बुन लेंगे। एक फंदा उल्टा बुना, दो फंदा उल्टा बुना, तीन फंदा उल्टा बुना और ये लूप वाला फंदा, चार फंदा उल्टा बुन लिया। फिर धागा पीछे करेंगे। ये दो फंदा सीधे दिख रहा है, इसको हमें सीधा बुन लेना। एक फंदा सीधा बुना, दो फंदा सीधा बुना। फिर धागा आगे करके ये चार फंदे उल्टे दिख रहे हैं, इनको हमें उल्टा बुन लेना है। ये देखिए, एक फंदा उल्टा बुना, दो फंदा उल्टा बुना, तीन फंदा उल्टा बुना, चार फंदा उल्टा बुना। फिर धागा पीछे करेंगे। ये दो फंदा सीधा दिख रहा है, इसको हमें सीधा बुन लेना है। फिर धागा आगे कर लेंगे और ये किनारे का फंदा उल्टा बुन लेंगे। तो इस तरह से हमारी ये उल्टी सिलाई आठवीं सिलाई बना के हमने कंप्लीट कर लिया। ये देखिए, इसी तरीके से हमारी bunai बनेगी। ये हमने इतना बना लिया। देखिए, एक bunai ये पूरी हो गई, दूसरी bunai ये शुरू हो गई। अब फिर जब ये bunai बन जाएगी, ये bunai कंप्लीट हो जाएगी, तो यहाँ पे दूसरी शुरू होगी। इसी तरीके से एक बार ये प्लेन बनेगा, ये bunai बनेगी, फिर ये प्लेन बनेगा, यहाँ bunai बनेगी। इसी तरीके से बदल बदल के bunai बनेगी और इसी तरह bunai को ऊपर बनाते हुए रिपीट कर लेंगे। हमने इतना बना लिया, थोड़ा बना के और लंबा कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, ये देखिए bunai को हमने इतना बना लिया। बनने के बाद ये bunai हमारी कितनी सुंदर लग रही है। तो आप भी इस bunai को ज़रूर बनाइए। इस bunai को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, जेंट्स स्वेटर में, लेडीज़ कार्डिगन में, बच्चों के स्वेटर में, किसी भी स्वेटर पे अप्लाई करें। ये bunai बनने के बाद ये बहुत सुंदर लगती है। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.